बच्चों welcome to lecture one of day thirteen. ये डे थर्टीन का फर्स्ट वीडियो लेक्चर है। इसमें जो हमारा टॉपिक है वो है एरिया अंडर द कर्व. सबसे पहली बात की बहुत ईजी टॉपिक है, ठीक है। स्कोरिंग है both for JEE Mains and for board. Board और जेईई मेंस दोनों के लिए स्कोरिंग है। कम टाइम में ये चैप्टर तैयार हो जाता है। उसके बाद क्या है कि इसमें ऐसा कोई कंसेप्ट है नहीं। जो एनसीईआरटी में तुमने कंसेप्ट पढ़ा है ना, जो भी थ्योरी पढ़ी है इससे रिगार्डिंग, इस चैप्टर से रिगार्डिंग, वो मोर देन एनफ है जेईई मेंस के लिए। मोर देन एनफ क्या है कि उससे ज़्यादा कोई थ्योरी ही नहीं है। हाँ, अब जेईई मेंस में क्या होता है कि जेईई मेंस में जो एरिया, जिस एरिया को हमें फाइंड आउट करना होता है, जो जेईई मेंस के क्वेश्चन में जो कर्व देगा, वो कर्व जो होगा वो थोड़ा टिपिकल दे देगा। एनसीईआरटी में बेसिक बेसिक कर्व देगा, पैराबोला दे देगा, एलिप्स दे देगा, एक पैराबोला एक सर्कल दे देगा, बोलेगा इसके बीच का एरिया निकालो। इसमें जो थोड़ा कर्व है वो थोड़ा क्या कर देगा, थोड़ा टिपिकल दे देगा। तो अगर तुम्हें कर्व ट्रेस करना आता है, पैराबोला, इलिप्स, सर्कल, थोड़ा बहुत जो डिफरेंट टाइप्स के और भी लूप वगैरह बनते हैं, इन सब का कर्व अगर तुम्हें ट्रेस करना आता है, एरिया आइडेंटिफाई करना आता है, तो फिर एज सच इस चैप्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब प्रॉब्लम क्यों आती है, बहुत बच्चे सर्कल का ही कर्व नहीं ड्रॉ कर सकते, नहीं आता उन्हें। पैराबोला कैसा होता है, किस डायरेक्शन में होगा, positive positive Y X axis, positive Y axis, उन्हें नहीं पता होता है, तो उनके लिए प्रॉब्लम है। कर्व अगर ट्रेस कैसे करते हैं तुम्हें आता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इस चैप्टर में, आराम से देखो। थ्योरी जो है एनसीईआरटी का जो थ्योरी कराया है तुम लोगों को इस चैप्टर में, मोर देन एनफ है जेईई मेंस के लिए। मोर देन एनफ क्या है कि उससे ज़्यादा थ्योरी ही नहीं है। तब भी मैं क्या करता हूँ, इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले एक बार क्विक रिकैप जो थ्योरी एनसीईआरटी में बताया उसको दोबारा बता देता हूँ कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। सबसे पहले बात क्या है, एरिया बाई वर्टिकल स्ट्रिप। ये स्ट्रिप क्या है, वर्टिकल स्ट्रिप का क्या मतलब है? देखो बहुत सारे बुक में स्ट्रिप यूज़ करते हैं, बहुत सारे बुक में नहीं करते। इसका मतलब तुम समझ जाओ क्या है कि हमें अगर हमारे पास एक फंक्शन है y is equals to f x, ठीक है, x axis, x is equals to a and x is equals to b, f x, x axis, x is equals to a, x is equals to b, इन ये भी एक कर्व है, एक्स एक्सिस भी कर्व है, x is equals to a भी कर्व है, x is equals to b भी कर्व है। ये जो चार कर्व है ना, ये चार कर्व जो एरिया बाउंड कर रहा है उस एरिया को हम कैसे निकालेंगे। ये हमारा तो y is equals to f x curve हो गया, ठीक है, ये लाइन हमारा क्या हो गया, x is equals to a, ये लाइन हमारा क्या हो गया, x is equals to b, ये लाइन क्या हो गया, एक्स एक्सिस, और ये y is equals to f x curve. Area क्या बाउंड हो रहा है, ये जो अभी मैंने शेडेड रीजन है, ये एरिया बाउंड हो रहा है। इस एरिया को हम कैसे निकालते हैं, एक तो तुम ऐसे देख लो, सिंपल सी बात है कि अभी एक मिनट के लिए स्ट्रिप को भूल जाओ, ठीक है। अगर इस एरिया का बेस एक्स एक्सिस पर है, अगर इस एरिया का बेस एक्सिस एक्स एक्सिस पर है, तो हम एरिया कैसे लिखेंगे डेफिनेट इंटीग्रल में, ये जो कर्व है ना, ये कर्व, इससे y निकालेंगे, ठीक है, y इंटू डी एक्स। और एरिया कहाँ से कहाँ तक निकालना है, एक्स एक्सिस के ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक। तो लोअर लिमिट क्या डालेंगे, ए, और अपर लिमिट क्या डालेंगे, बी। ये एरिया आ जाएगा y इंटू डी एक्स, ठीक है। Y कहाँ से निकालेंगे, अगर हमारा एरिया का बेस एक्स एक्सिस है तब की बात कर रहे हैं। Y कहाँ से निकालेंगे, इस एफ एक्स कर्व से, ठीक है। एक तो ये बात हो गई। अगर तुम स्ट्रिप के टर्म में बोलना चाहते हो तो हम लोग, हमने क्या किया कि एक स्ट्रिप बना लिया ऐसे करके, ठीक है, एक रेक्टेंगल बना लिया। अब इस रेक्टेंगल का बेस कहाँ पे, एक्स एक्सिस पर है, ठीक है। अब सबसे पहले बात की जो रेक्टेंगल है कहाँ से कहाँ तक मूव कर सकता है without changing the curve, curve को बिना चेंज किए। ये rectangle x is equals to A से x is equals to B तक मूव कर सकता है। इसमें क्या होगा कि ना ही एक्स एक्सिस को छोड़ेगा और ना ही ये y is equals to F x को छोड़ेगा। मतलब अगर ये curve x is equals to A point से लेके बी पॉइंट तक मूव करता है तो एक्स इस, इसका स्ट्रिप का जो बेस होगा वो एक्स एक्सिस पर होगा और इस स्ट्रिप का जो अपर पोर्शन होगा ना ये, वो किस पे होगा, y is equals to F x curve पे। तो हम एरिया कैसे लिख सकते हैं, इस स्ट्रिप का एरिया निकालो। इस स्ट्रिप का एरिया निकालने के लिए इस स्ट्रिप का जो लेंथ होगा वो क्या होगा, y, और इसका बेस जब हमारा वर्टिकल स्ट्रिप होता है ना तो उसके बेस को क्या मानते हैं, डी एक्स, और लेंथ क्या होगा, y, तो y इंटू डी एक्स। ये स्ट्रिप क्या हमारा रेक्टेंगल है ना, तो इसका बेस क्या होगा, डी एक्स, तो डी एक्स मतलब कि ये इसका ब्रेथ क्या हो गया, ब्रेथ कह रहा हूँ, ये विड्थ क्या हो गया, वो तो हो गया डी एक्स, और लेंथ क्या हो गया, वो तो हो गया वाई, तो वाई इंटू डी एक्स। और ये स्ट्रिप कहाँ से कहाँ तक मूव कर सकता है, ए से लेके बी तक। तो लोअर लिमिट ए डाला, अपर लिमिट बी डाला, तो ये हमारा हो गया। वाई की जगह हमने एफ एक्स लिख दिया, ये डी एक्स हो गया, हमारा रिक्वायर्ड एरिया हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे ये तो हो गया पहला केस। अगर तुम्हें ये स्ट्रिप नहीं समझ में आ रहा है तो तुम तो ऐसे याद रखो कि जब भी एरिया का बेस, मतलब जो एरिया है उसमें एक्स एक्सिस इन्वॉल्व हो, तो तुम्हें करना क्या है, सीधे ये जो वाई फंक्शन है ना, ये जो y is equals to F x है, इसका तुम क्या ले लो, एफ एक्स ले लो, और यहाँ पे क्या कर लो, डी एक्स से मल्टीप्लाई कर लो। और कहाँ से कहाँ तक एरिया निकालना है, ए से बी तक। तो ए पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, ए, तो लोअर लिमिट ए बन जाएगा। वाई कोऑर्डिनेट क्या है, बी, तो अपर लिमिट बी बन जाएगा। बस तुम ऐसे भी याद रख सकते हो अगर स्ट्रिप नहीं याद रखना है तो। अब क्या बोल रहा है, if y is equals to F x completely lie below x axis. इस केस में क्या है, जो हमारा फंक्शन है वो पॉजिटिव है। पॉजिटिव फंक्शन बोलने का मतलब कि जो कर्व है ना ये y is equals to F x, ये एक्स एक्सिस से ऊपर है। तो अगर एक्स एक्सिस से ऊपर है तो क्या होगा कि ये जो a का वैल्यू दिख रहा है ना तुम्हें, ये a क्या होता है, मतलब डेफिनेट इंटीग्रल का वैल्यू क्या होता है, साइंड एरिया होता है। साइंड एरिया बोलने का मतलब कि अगर कर्व एक्स एक्सिस से ऊपर है तो हमें एक्चुअल में एरिया मिल जाएगा। मतलब कि ये जो एरिया है ना ए बी डी सी, ये एक्चुअल में एरिया मिल जाएगा। एक्चुअल में एरिया बोलने का मतलब कि साइन जो होगा इसका पॉजिटिव आएगा।
इसका जो वैल्यू होगा पॉजिटिव आएगा। बट अगर कर्व एक्स एक्सिस से नीचे है तो हमें करना क्या है, एरिया निकालना है। अगर तुमने सिर्फ इसको कैलकुलेट किया ना, डेफिनेट इंटीग्रल ए से B f x d x calculate किया, तो ये क्या आएगा, ये माइनस और यहाँ पे क्या आएगा, एरिया, किसका एरिया, ए बी, इस पॉइंट को मान लो हमने सी मान लिया, इस पॉइंट को मान लो हमने डी मान लिया, तो एरिया आएगा A B C D, minus sign के साथ आएगा। माइनस क्यों साइन आएगा, बिकॉज जो कर्व है हमारा एक्स एक्सिस से नीचे है, बट हमें तो एरिया चाहिए, तो एरिया के लिए हम यहाँ पे मॉड लगा देते, ऐसे करके मॉड लगा देते, ठीक है। फिर वही बात है, अब यहाँ पे कर्व जो हमारा एक्स एक्सिस के नीचे है तो फिर वही वर्टिकल स्ट्रिप लेंगे। स्ट्रिप अगर तुम्हें नहीं समझ में आ रहा है तो क्या करो, सीधे एफ एक्स लिखो इंटू डी एक्स लिखो। यहाँ पे क्या करेंगे, f x into d x, f x into d x लिखेंगे। कहाँ से कहाँ तक करना है हमें, ए से बी तक जाना है, तो ए हमारा स्मॉल ए क्या हो गया, लोअर लिमिट। ए पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, ये स्मॉल ए, ये हो जाएगा लोअर लिमिट। बी पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, स्मॉल बी, ये हो जाएगा हमारा अपर लिमिट। और हमें निकालना है एरिया, तो हम मॉड यूज़ करेंगे। मॉड क्यों यूज़ करेंगे, बिकॉज जो कर्व है वो एक्स एक्सिस से नीचे है, तो या तो मॉड यहाँ पे ऐसे ले लो, पहले डेफिनेट इंटीग्रल लिख के मॉड लगा लो, या क्या करो कि फंक्शन को ही, फंक्शन में ही मॉड लगा दो, बात बराबर है, दोनों से सेम रिजल्ट आएगा, ठीक है ना। यहाँ तक बात आ रही है समझ में। अब अगर हमारा कर्व एक्स एक्सिस को क्रॉस करे और ये हमें एरिया चाहिए, तो हमें पता है कि यहाँ से इस पोर्शन का जो एरिया आएगा वो तो निगेटिव आएगा, तो उसके लिए हमने मॉड यूज़ कर लिया। मतलब ए से लेके पॉइंट ए से लेके पॉइंट सी तक हमने मॉड यूज़ किया। उसके बाद हमें दिख गया कि कर्व जो है वो तो एक्स एक्सिस से ऊपर आ गया, इसका मतलब क्या होगा, पॉजिटिव आएगा, तो हमने मॉड हटा दिया सी से बी तक। ए से सी तक के लिए हमने ले लिया, मॉड यूज़ कर लिया, सी से बी तक के लिए हमने बिना मॉड यूज़ कर लिया। Area by using horizontal strip, vertical strip, अब ये हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप में आ जाओ। जैसे हम वर्टिकल स्ट्रिप में क्या करते थे, स्ट्रिप का एरिया इंटू डी एक्स लिखते थे, बट हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप में क्या करेंगे, स्ट्रिप का एरिया इंटू डी वाई लिखेंगे। स्ट्रिप के ब्रेथ को हम लोग क्या मानेंगे, विड्थ को क्या मानेंगे, डी वाई, ठीक है। यहाँ पे हम लोग क्या करते थे, इसके ब्रेथ को क्या मानते थे, डी एक्स, जब वर्टिकल यूज करते थे, और जब हॉरिजॉन्टल यूज करेंगे तो डी वाई मानेंगे, ठीक है। अब जब हमारा कर्व वाई एक्सिस के अलोंग होगा तो कर्व किस फॉर्म का होगा, ये फॉर्म होगा x is equals to f y के फॉर्मेट का होगा कर्व। और जब कर्व हमारा एक्स एक्सिस के अलोंग होगा तो कर्व किस फॉर्मेट का होगा, y is equals to f x. ये सब बात समझ में आनी चाहिए, सब ऑलरेडी बता चुका हूँ।
ये एक्स एक्सिस के अलॉन्ग कर्व है ना, तो हमारा क्या होगा, वाई अलग होगा और फंक्शन इन एक्स में होगा। और जब हमारा कर्व वाई एक्सिस के अलॉन्ग होगा तो फिर यहाँ पे एक्स अलग होगा, फंक्शन इन वाई में होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमें करना क्या है, एरिया निकालना है। अब जैसे एक्स एक्सिस में क्या करते थे, एक्स एक्सिस के ऊपर कर्व है तो एरिया पॉजिटिव आएगा, एक्स एक्सिस के नीचे कर्व है तो एरिया क्या आएगा, निगेटिव आएगा। एरिया निगेटिव आएगा, ये गलत स्टेटमेंट है, समझ में आ रही है बात। एरिया हमेशा पॉजिटिव होता है, इस समझाने के लिए बोल रहा हूँ। मतलब डेफिनेट इंटीग्रल का वैल्यू निगेटिव आएगा और डेफिनेट इंटीग्रल का जो वैल्यू होता है वो साइंड एरिया होता है। तो इसका मतलब क्या है कि जब हमारा कर्व जो एक्स एक्सिस के नीचे तो हम मॉड यूज़ करते हैं और ऊपर है तो मॉड यूज़ नहीं करते। सेम लाइन पर में जब हमारा कर्व, जब हम वर्टिकल स्ट्रिप लेंगे ना, सॉरी हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप लेंगे, और अगर कर्व वाई एक्सिस के राइट साइड पर है तो फिर क्या होगा, हमारा एरिया क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। और अगर कर्व वाई एक्सिस के लेफ्ट साइड पे है तो एरिया क्या होगा, निगेटिव आएगा। तो जब भी कर्व अगर वाई एक्सिस के राइट साइड पे तो हमें मॉड की जरूरत नहीं पड़ेगी, और लेफ्ट साइड पे तो फिर हम क्या लेंगे, मॉड लेंगे, ठीक है। अब वर्टिकल स्ट्रिप में क्या लिखते थे, वाई इंटू डी एक्स लिखते थे ना, इसमें क्या लिखेंगे, एक्स इंटू डी वाई। इसमें क्या लिखेंगे, एक्स इंटू डी वाई। और एक्स किसके इक्वल है, एफ ऑफ वाई के इक्वल है, तो क्या हो जाएगा, f of y into d y. अब लिमिट कैसे लेते हैं, लिमिट के लिए यहाँ पे देखो ए पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट क्या है, सी, तो यहाँ पे लोअर लिमिट सी हो गया। बी पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट क्या है, डी, तो यहाँ पे अपर लिमिट डी हो गया। मतलब इसमें हमारा क्या होता है, अगर हमारा कर्व वाई एक्सिस के राइट साइड पे तो पॉजिटिव, लेफ्ट साइड पे तो निगेटिव, तो लेफ्ट साइड पे निगेटिव, बट हमें एरिया चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं, मॉड यूज़ कर लेते हैं ऐसे करके, ठीक है। अब जैसे ये देखो ए से बी तक कर्व हमारा राइट साइड पे है तो हमें मॉड लेने की जरूरत है नहीं। फिर बी से सी हमारा कर्व जो है वाई एक्सिस के लेफ्ट साइड पे, तो फिर मॉड ले लेंगे because हमें एरिया चाहिए। ये तो आ जाएगा, इस डेफिनेट इंटीग्रल से ये एरिया आ जाएगा। अब इस एरिया को निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, मॉड लेना होगा। इंटीग्रेट कैसे करेंगे, ए से सी तक, ए से सी तक बिना मॉड के हमने डेफिनेट इंटीग्रल निकाल लिया, ठीक है। इसमें भी स्ट्रिप यूज़ कर सकते हो, मतलब ऐसे स्ट्रिप ले लिया हमने इसको और ऐसे बोल दिया, ये स्ट्रिप ले लिया और इसके ब्रेथ को हमने क्या बोल दिया, डी वाई बोल दिया, और इस पॉइंट को हमने क्या बोल दिया, एक्स और एफ वाई बोल दिया। और ये हमारा कर्व क्या है, x is equals to f of y है। तो एरिया कैसे निकलेगा, integral a to c x into d y. तो यहाँ से हमने क्या बोल दिया, ए टू सी, एक्स का वैल्यू क्या डालेंगे, f of y into d y, बस ये एरिया आ गया, ये वाला एरिया आ गया। इस एरिया को निकालने के लिए क्या करेंगे, वही सेम लॉजिक बट मॉड ले लेंगे। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मॉड ले रखा है, Area enclose between the curve. अभी तक हमने जो भी एरिया पढ़ा था उस एरिया का जो बेस था या तो एक्स एक्सिस पर था या तो वाई एक्सिस पर था। अब एरिया का बेस ना ही एक्स एक्सिस पर होगा ना ही वाई एक्सिस पर होगा। अगर हमने वर्टिकल स्ट्रिप लिया, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अगेन स्ट्रिप का एरिया लिखेंगे, स्ट्रिप का area into D x. Vertical में हमेशा वर्टिकल स्ट्रिप को के, के ब्रेथ को क्या लेते हैं, डी एक्स लेते हैं, ठीक है। तो उसके लिए सिंपल तुम याद रखो कि ये जो हमारा जो डॉटेड डॉटेड है ना, ये एरिया निकालना है, तो क्या करते हैं हम, upper function minus lower function. Upper function क्या है, एफ एक्स, और लोअर फंक्शन क्या है, जी एक्स। तो देखो upper function minus lower function into d x, और एरिया कहाँ से कहाँ तक चाहिए, ए से लेके बी तक। एरिया हमें चाहिए ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक, upper function minus lower function, ठीक है। एक तो तुम ऐसे भी निकाल सकते थे, ये डायरेक्ट एरिया आ जाएगा। एक तुम एरिया ऐसे भी निकाल सकते थे कि ए से सी तक, वही बात है, इसी को ये वाला चीज़ देखो, ए से बी तक हमने इंटीग्रेट किया एफ एक्स को, मतलब इस फंक्शन को इंटीग्रेट किया, तो हमारा एरिया क्या आ जाएगा देखना, ये एरिया आ जाएगा हमारा ए से बी तक, ये पूरा एरिया आ जाएगा, यहाँ से ये पूरा एरिया आ जाएगा। फिर हमने ए से बी तक इंटीग्रेट किया जी एक्स को, मतलब इस फंक्शन को, तो कौन सा एरिया आ जाएगा, ये वाला एरिया आ जाएगा। और अगर हमने माइनस कर दिया तो इस दोनों कर्व के बीच का एरिया आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे, मतलब ये एरिया हमारा हुआ, माइनस किया तो ऐसे आ गया। कहने का क्या मतलब है, बात को सुनो ध्यान से। कहने का मतलब है कि जब भी दो फंक्शन के बीच का एरिया निकालना है ना, तो हम इस स्टेप को चाहो तो लिख सकते हो, तुम डायरेक्ट इसे लिखो, upper curve minus lower curve, और कहाँ से कहाँ तक, ए से बी तक इंटीग्रेट कर देंगे। हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप में भी वही है, राइट वाला कर्व माइनस लेफ्ट वाला कर्व। अगर हमें ये एरिया निकालना है ना, शेडेड एरिया, तो राइट में कौन सा कर्व है, राइट में हमारा कर्व है एफ ऑफ वाई, ये कर्व है, और लेफ्ट में कौन सा कर्व है, जी ऑफ वाई। तो राइट वाला कर्व माइनस लेफ्ट वाला curve into d of y, तो एरिया आ जाएगा। ये क्या लिखा है, ये दो इंटीग्रल, इस इंटीग्रल का वैल्यू क्या है, इस इंटीग्रल का, इस इंटीग्रल का वैल्यू अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो ये पूरा एरिया आ जाएगा वाई एक्सिस से, माइनस इस इंटीग्रल का वैल्यू क्या होगा, अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो ये वाला एरिया आ जाएगा, ये एरिया आ जाएगा। अब यहाँ से यहाँ तक पूरे एरिया में से अगर तुम इस एरिया को सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो इसके बीच वाला एरिया आ जाएगा, वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। बट तुम्हें क्या याद रखना है, कि राइट का area minus left, sorry right वाला कर्व माइनस लेफ्ट वाला कर्व, तुम्हें ऐसे याद रखना है, ठीक है। केस थ्री में क्या है, if the curve y is equals to f x and y is equal to g x intersected at x is equals to c, then the required area. मान लो कि ये वाला हमारा जो कर्व है, ये कर्व, ये y is equals to g x curve है और ये curve y is equals to f x curve है, दोनों कर्व किस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है, सी पर, हमें एरिया चाहिए, ठीक है। तो वही बात है, इसमें हम क्या यूज़ करेंगे, वर्टिकल स्ट्रिप यूज़ करेंगे। तो वर्टिकल स्ट्रिप के लिए क्या, upper curve minus lower curve. यहाँ से ए से लेके सी तक देखो, ऊपर कर्व कौन सा है, जी एक्स कर्व ऊपर है और एफ एक्स कर्व नीचे है। ए से सी के बीच में देखो तो upper curve minus lower curve, A से सी तक इंटीग्रेट कर दिया तो ये एरिया आ जाएगा हमें। और सी के बाद देखो, सी के बाद जो एफ एक्स कर्व नीचे था वो एफ एक्स कर्व ऊपर आ गया, ये हमारा एफ एक्स कर्व। तो यहाँ पे upper curve minus lower curve करोगे तो यहाँ से f x minus g x करना होगा सी से बी के लिए, तो ये हमारा एरिया, ये वाला एरिया आ जाएगा, ठीक है, यही।